हेलो फ्रेंड्स मैं अनामिका मेरी कीचिन में आप सभी का श्वागत है फ्रेंड्स आज मैं बहुत ही बेशिक रेश्पी लेकर आई हूँ पूरी की पूरी बनाने शब को आता है लेकिन नए जन्गरेशन में बहुत सारे बच्चे हैं जो पूरी बनाना शिखना चाहते हैं तो आज मैं पूरी की रेश्पी लेकर आई हूँ, पूरी बनाना बहुत ही आशान है और ये जटबट बन जाने वाली रेश्पी है, तो चलिए हम इसे बनाना शुरू करते हैं, पूरी बनाने के लिए शबसे पहले हम आटा तैयार करेंगे, हम पूरी के लिए आटा लगा लेते हैं, तो हमें ट्रे में आटा डालेंगे, एक कटोड़ी आटा यहां पे हम ले रहे हैं, आटा को हमने पहले ही छान के रख लिया है, अब हम इसमें डालेंगे नमक, नमक हम यहां पे आधा चम्मच ले रहे हैं, और आटे को हम थोड़ा सा ऐसे बीच में जगह बनाके, एक चम्मच तेल डालेंगे, तेल को हम आटे के साथ अच्छे से मिक्स कर देंगे, इससे पूरी जो है, बहुत ही खार्सा तयार होती है, हमने तेल को आटे के साथ मिक्स कर लिया है, अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालके आटा को गूंदेंगे, थोड़ा थोड़ा हम पानी डालेंगे, और इससे अच्छे से मिक्स करेंगे, आटा को हमने मसल मसल के एक बढ़ी असाडो तयार किया है, ना जादा कड़क है, ना जादा नरम है, अब हम इसकी पूरी बनाएंगे, तो हम आटा का लोई तोड़ेंगे, आटा को ऐसे लेना है, और ऐसे एक रोल बना के एक साइड की लोई काट लेनी है, आपको जितने ब बड़ी पूरी बनाने हैं उतने बड़े बड़े तोड़ लेजिए सबसे पहले लोई को ऐसे मसला है तो हम यहाँ पे 5-6 पूरी आपको बना के दिखाएंगे हमने आटे की लोई तैयार कर ले है पूरी के लिए अब हम एक लोई लेंगे और चकले पे ऐसे अंगुलियों से पेस करके बेलन की मदद से हम इसे गोल बेलेंगे पूरी बनाने तो सबको आता ही है पर मैं अपना इस्टाइल दिखा दे रही हूँ तो हम इसी शाइज की पतली-पतली पूरियां बेल के तैयार कर लेंगे दुसरी डोई लेंगे और इसे हम ऐसे घूमाती हुए बेल लेंगे हमने 6-8 पूरियां बेल दिया है अब हम गैस की तरफ चलते हैं गैस पर हमने एक कडाही में तेल गरम होने के लिए रख लिया है गैस को ओन कर लेंगे सबसे पहले हम तेल कुछ एक करेंगे एक छोटा सा आटा का टुकड़ा लेके हम तेल में डालेंगे आप देख सकते हैं अपनी तेल जो है पूरी के लिए गरम हो चुकी है हमने ये टुकड़ा डाला तो ये तैल के उपर आ गया हमें अच्छी खासी तेल गरम से लिए पूरी के लिए अब हम इसमें एक-एक पूरी को लेंगे और बड़ी ही साउधानी के साथ धीरे से छोड़ देंगे तो आप देखिए कैसे अपनी पूरी खीलते आ रही है पूरी डालते ही अपनी पूरी तैल के तेल के उपर आ गई हमें अब इसे अब हम इसे उलट के दुसरे साइब से से शिंक लेंगे इतना बढ़िया कलर आया है अपनी पूरी का पूरी शेखने में ज्यादा टाइम नहीं लगता है लेकिन एक बात ध्यान रखिए तभी आप पूरी फ्राइ कीजिए तो गैस का खेम तेज होना चाहिए यानि कि तेव एकदम गड़म होनी चाहिए तभी पूरीया ऐसे खिली-खिली होती है वह हम चमल्स की मदद से इसे टेड़ा करके एक श्राते ली रा देंगे और इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे आप देख सकते हैं इतनी बड़िया आपने पूरी फूर रही है बहुतों की सिकायब होती है कि मेले से पूरिया फोलती नहीं है हुआ है पूरी बंकर तयार है, आपने देख लिया कितनी आसानी से फुली फुली पुरियां तयार हुई है, तो फ्रेंट्स, आज की अगर रेस्पी अच्छी देगें, तो मेरे शेरन को लाइक कीजी, शब्सक्राइब कीजी, शेयर कीजी, और कमेंट करना मत भूलिए, भन्यवाद, वाले हैμε, झाले हैं, झाले हैं, तो मेरे चार मत फुली देटिए, वा रेज़ मेरे मत भीक के जए वивается पितार है, तो मुली जएपी अच्छी, वाले हम देओेंगें ह Czechit